तस्वीरें हमारे पास पश्चिम बंगाल के संदेशखाली की हैं। वहां पर सीबीआई और एनएसजी कमांडोज ने डेरा डाला हुआ है। तस्वीरें संदेशखाली से हमें मिल रही हैं, ये रही आपकी स्क्रीन पर, आप देखिए तस्वीरें संदेशखाली से आ रही हैं। और आपको बताते हैं कि दरअसल संदेशखाली में एक बहुत बड़ा ऑपरेशन हुआ है। कल सीबीआई ने संदेशखाली में रेड की, छापा मारा। शेख शाहजहां से जुड़े दो ठिकानों पर यह रेड हुई है और सीबीआई के साथ एनएसजी ने भी मोर्चा संभाला वहां पर। पांच जनवरी को ईडी की टीम पर जो हमला हुआ था उसको लेकर सीबीआई ने यह एक्शन लिया संदेशखाली में। और उसके बाद जो हुआ देखिए आप, हथियार बरामद हुए वहां पर, कारतूस बरामद हुए वहां पर। और जरा एनएसजी का मोर्चा संभालते हुए आप ये विजुअल भी देखिए, तस्वीर भी देखिए। एनएसजी को मोर्चा संभालना पड़ा जब सीबीआई के अधिकारी रेड कर रहे थे उनको प्रोटेक्शन देने के लिए। संदेशखाली में सीबीआई की रेड, बड़ी खबर। चुनाव चल रहे हैं, मतदान हो रहा है, इसी बीच में संदेशखाली में सीबीआई ने रेड की। संदेशखाली शेख शाहजहां का गढ़ है और सीबीआई ने वहां पर बड़ा ऑपरेशन किया है। ये बड़ा ऑपरेशन, इसके बारे में डिटेल आप देखिए। छापा सीबीआई का, जगह थी संदेशखाली, मामला था पांच जनवरी को जो ईडी पर हमला हुआ था वो किन पर छापा पड़ा, जो हमले के आरोपी हैं, और क्या मिला, हथियार। तस्वीरें हमने आपको दिखाई, जो हथियार मिले, पिस्तौलें, बारूद, ये सब तमाम चीजें वहां से बरामद हुई सीबीआई को। ये डिटेल्स इस हमले से जुड़ी हुई इस वक्त आपकी स्क्रीन पर। संदेशखाली में सीबीआई ने रेड की। एक और बड़ी खबर के साथ आगे बढ़ेंगे। तृणमूल कांग्रेस ने चुनाव आयोग को चिट्ठी लिखी है। छापेमारी के खिलाफ सीबीआई की शिकायत की है चुनाव आयोग से तृणमूल कांग्रेस ने। चुनाव के दिन सीबीआई की इस कार्रवाई पर सवाल उठाए गए हैं। एक बड़ी अपडेट, तृणमूल कांग्रेस ने चिट्ठी लिखकर इस एक्शन के खिलाफ सीबीआई के शिकायत की है चुनाव आयोग से। ठीक मतदान के दिन जो एक्शन लिया सीबीआई ने, इसकी शिकायत की गई है चुनाव आयोग से तृणमूल कांग्रेस के द्वारा चिट्ठी लिखकर। ये जो छापा मारा सीबीआई ने एनएसजी के साथ मिलकर, इस पर सवाल खड़े किए हैं तृणमूल कांग्रेस ने, जो कि वहां पर सत्ता में है। चुनाव आयोग को बाकायदा चिट्ठी लिखी गई है। चुनाव के दिन, मतदान के दिन जो ये छापा मारा सीबीआई ने दो जगहों पर, इसके खिलाफ ये देखिए जो चिट्ठी है तृणमूल कांग्रेस की, वो हमने आपकी स्क्रीन पर रखी है। इसका इसको आप देख सकते हैं, इसका कंटेंट। इस तरीके से चिट्ठी लिखकर शिकायत की है चुनाव आयोग से तृणमूल कांग्रेस ने सीबीआई के खिलाफ। चुनाव के दिन एक्शन, इस पर सवाल खड़े किए हैं चिट्ठी लिखकर। यह बड़ी अपडेट। पश्चिम बंगाल में सातों चरणों में मतदान है, कल भी मतदान हुआ था और इसी मतदान के दिन यह छापा मारा गया।
तो संदेशखाली में सीबीआई की छापेमारी के बाद टीएमसी ने बीजेपी पर बड़ा सवाल खड़ा किया है और बीजेपी ने भी इसका जवाब दिया है।
में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और नेताओं के घर और गाड़ियों में भी कैश वगैरह सब मिला है, तो उनको लेके भी तो बोलना चाहिए था ना, कोई ये सब होना नहीं चाहिए। अब संदेश खाली के ऊपर टूट पड़े हैं ये लोग। सोच, उनको ये भी मालूम है कि संदेश खाली कौन से लोकसभा को बिलोंग करता है, शायद वो नाम भी नहीं मालूम होगा कि बशीरहाट का है। बशीरहाट की जनता के ऊपर छोड़ दीजिए ना, चौथा जून को रिजल्ट तो देखिए कितने लाख वोटों से बशीरहाट जिताएगी तृणमूल कांग्रेस को। अब वो उसके ऊपर पड़े। नारी शक्ति ये ना भी बोले तो अच्छा है, नारी का सम्मान नहीं करते। ममता दीदी को कितना गाली देते हैं ये लोग, कहाँ नारी को सम्मान देते हैं।
देखिए, संदेशखाली बहुत ही खतरनाक मोड़ पे जा रहा है। पहले तो इतने कंट्रोवर्सी हुआ, महिलाओं के साथ रेप तक के मामले आए, उसके बाद ड्रग्स का रैकेट वहां पे आया, उसके बाद ये आर्म्स, और याद रखिएगा जो इंफॉर्मेशन आ रहा है, जो आर्म्स रिकवर्ड हुए हैं उसमें ज्यादातर आर्म्स मेड इन फॉरेन है, यानी बाहर से मंगवाया गया है। तो ये सवाल उठ रहा है कि संदेशखाली जैसी ऐसी छोटी जगह पे ये आर्म्स क्यों रखे गए थे, किस लिए, क्या कारण है? तो इसको जो भारत की सुरक्षा के साथ जुड़े हुए जितने भी एजेंसीज है, सबको चाहिए इसको तय तक इन्वेस्टिगेट करें। जो हथियार की जखीरा बरामद हुआ है, एक टी एम सी के लीडर के रिलेटिव के घर से हुआ है, तो क्यों एक लाके रखा गया था, तो वो लोग ही बता पाएंगे। इसको पकड़ के संदेशखाली के जो बेताज बादशाह रहे हमारे शेख शाहजहां, इनको पकड़ना चाहिए।
टीएमसी ने सीबीआई की छापेमारी पर जहां सवाल उठाए तो केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने ममता सरकार को घेरा है।
सीबीआई ने ऑफिशियल कोई ब्रीफ नहीं किया और कोई तस्वीर, कोई डॉक्यूमेंट्स अभी हम लोग नहीं देखा। तो हम लोग ये देखना होगा कि ये बदनाम करने के लिए कोई हमारा कोई अपोजिशन यहाँ पर प्लांट कर दिया, वहां पर भेज दिया, फिर सीबीआई चाह रहा है रिकवरी, ये एक नाटक है कि नहीं है, ये देखना पड़ेगा। लेकिन अगर सचमुच कोई आर्म्स है, अगर हो सकता है हमारा दुश्मन किसी पार्टी और कोई कंस्पिरेसी में वहां पर वो आर्म्स भेज दिया, पुलिस को अलर्ट रहना चाहिए।
ये पश्चिम बंगाल की जो सरकार है वो अपराधियों से घिरी हुई सरकार है। वहां अपराधियों के बलबूते पर ममता जी की सरकार चल रही है। इतने इतने हथियार मिलते हैं। ममता सरकार को तो एक तरह से वहां राष्ट्रपति शासन लग, लगा देनी चाहिए जिस ढंग का कारनामा वो कर रहे हैं। और ममता बनर्जी लोकतंत्र का गला घोंट रही है और एक खास वर्ग को, मुसलमानों को तहजीब दे रही है।
कांग्रेस की।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP news आपको रखे आगे।